हिमाचल प्रदेश को वर्ष 2023 तक क्षय रोग मुक्त राज्य बनाने की दिशा में राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने स्वयं आगे आकर सकारात्मक पहल की है। उन्होंने प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान के अंतर्गत निक्षय मित्र बनकर रोगियों को गोद लेने की पहल की है। राज्यपाल ने शिमला जिला के रोहडू उपमंडल के तहत टिक्कर ब्लॉक को गोद लिया है। इस ब्लॉक के तहत करीब उनचास क्षय रोगियों की देखभाल का जिम्मा अब राज्यपाल ने लिया है। उन्होंने प्रदेशवासियों से अपील की है कि वे इस अभियान का हिस्सा बनने के लिए आगे आएँ और निक्षय मित्र बनकर रोगियों को गोद लेकर प्रदेश को टीबी मुक्त बनाने में सहयोग करें।
प्यारे हिमाचल वासियों, आप सब जानते हैं कि परम आदरणीय राष्ट्रपति जी श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी ने सितंबर 2022 में प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान का शुभारंभ किया। पूरे भारतवासी इस अभियान में जुड़ गए हैं। हिमाचल प्रदेश में भी इस अभियान के लिए सभी जनता इसमें जुड़ना चाहती है। भारतवर्ष के सामने टीबी मुक्त होने का लक्ष्य 2025 तक का रखा गया है। अगर हम सही ढंग से इस कार्यक्रम में शामिल हो जाएँगे तो मुझे लगता है हिमाचल प्रदेश 2023 में ही टीबी मुक्त हो सकता है। आप सबके आशीर्वाद से शिमला जिले के अंतर्गत टिक्कर ब्लॉक में जितने भी टीबी के मरीज हैं, उन सभी को मैंने गोद लिया है। इस अभियान से उन सभी रोगग्रस्त नागरिकों को हम स्वस्थ जीवन देने का आश्वासन दे रहे हैं। अगर हम सब इसमें जुड़ जाएँगे तो मुझे लगता है कि हम अपने प्रदेश को, हिमाचल को 2023 तक टीबी मुक्त करने के प्रयास में सफल हो जाएँगे। आइए हम सब मिलकर इसमें जुड़ जाएँ और इस प्रदेश को जल्द ही टीबी मुक्त बनाएँ।